नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे LCM और एंड HCF का पार्ट नंबर दो, ठीक है? लास्ट पार्ट है, इसको फिर फिनिश करते हैं, इसके बाद हम ज्योमेट्री स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है? इसी वीडियो के साथ आपका अरिथमेटिक समाप्त हो जाएगा, तो उसको अच्छे से देखिएगा और बार बार रिवीजन कीजिएगा क्योंकि अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। तो देखो, पहला सवाल है, कह रहा दो संख्याओं का योग इतना है, उनका HCF इतना है, यदि संख्याएं 500 और 700 के बीच हैं तो संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग क्या है। तो अब हमसे ये बोला कि HCF 81 है, यानी कि जो नंबर रहे होंगे वो 81 ए और 81 बी रहा होगा, ठीक है। इन दोनों का हमें योग दिया गया था, यानी कि 81 कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस बी बराबर क्या हो गया, 1215 हो गया, ठीक है। हमसे बोला संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग, यानी कि एक बटे में इक्यासी ए प्लस का एक बटे में इक्यासी बी, यानी कि ए प्लस का बी अपॉन में इक्यासी ए और बी, इसका हमें मान निकालना है। तो यहाँ पर देखो ए प्लस बी का तो मान हम निकाल लेंगे क्योंकि बटे में करेंगे यहाँ से ए प्लस का बी बराबर में नौ एकम नौ हो गया, तीन बचा नौ तीन सत्ताईस हो गया, चार बच गया, नौ पन्ना पैंतालीस, नौ ने में इक्यासी, इधर करेंगे तो पंद्रह ने में एक सौ पैंतीस, यानी कि पंद्रह बटे में इक्यासी ए बी हो गया। यानी कि ऊपर देखो सभी में पाँच लिखा हुआ तो कहीं ना कहीं हमें ए बी का मान निकाल कर उसको कट आउट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखो इक्यासी ए इक्यासी बी, ये नंबर है कहाँ पर, 500 से और 700 के बीच में है। अब इसमें ए और बी के अपनी तरफ से आपको मान रखने पड़ेंगे। तो अगर देखो आठ छंग अड़तालीस कर रहे हैं तो फिर क्या हो जाएगा, 500 से कम हो जाएगा। हमें नंबर चाहिए क्या, 500 और 700 के बीच में चाहिए। तो पाँच सात से करेंगे, सात एकम सात, सात अट्ठे छप्पन हो गया। आठ का करेंगे, आठ एकम आठ, आठ टू चौंसठ हो गया। नौ का करेंगे तो नौ एकम नौ, नौ अट्ठे बहत्तर हो गया। ये देखो सात सौ से ज़्यादा हो गया, यानी कि हमारे पास यही दो नंबर रहे होंगे, समझ गए ना। यानी कि अगर हम देखते तो हमने इसमें किसका गुणा किया है, इक्यासी गुणे में सात किया है, इसमें इक्यासी गुणे में आठ किया है, तो ये ए का मान हो गया, ये बी का मान हो गया। तो पंद्रह गुणे में इक्यासी बटे में यहाँ पर सात गुणे में आठ हो गया, तो तीन पंजे पंद्रह हो गया, इधर करेंगे सत्ताईस तिया इक्यासी हो गया, तो पाँच बटे में सत्ताईस सत्ते वन एट्टी नाइन इंटू में एट हो गया, आठ ने बहत्तर हो गया, यूनिट डिजिट से काम हो गया क्योंकि अठारह अट्ठे चवालीस करोगे ना, सात जोड़ोगे तो वन फिफ्टी वन, यानी कि पाँच बटे में पंद्रह सौ बारह हमारा आंसर आ जाएगा। समझ गए होगे। अगला सवाल करते हैं। दो संख्याओं का LCM LCM उनके समावर्त HCF का छप्पन गुना है, यानी कि LCM HCF का छप्पन गुना है, तो इस तरीके से लिख सकते हैं। उनके HCF और LCM का योग इतना दिया गया था, यानी कि छप्पन और एक सत्तावन, सत्तावन बराबर हमको दिया गया था वन सेवन वन जीरो। कह रहा था दो संख्याओं में से एक दो सौ चालीस है तो दूसरी संख्या कौन सी है।
अब यहाँ से देखो, एक बराबर अगर निकालोगे तो सत्रह सौ दस बटे में सत्तावन आ जाएगा, यानी कि उन्नीस तिया सत्तावन हो गया, उन्नीस ने में एक सौ इकहत्तर हो गया, यानी कि तीस आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो, अगर HCF लिखेंगे तो वो तीस मिल गया, lcm लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, छप्पन गुणे में तीस हो जाएगा। हमें पता है lcm इंटू में HCF बराबर में फर्स्ट नंबर इंटू में सेकंड नंबर, तो यहाँ पर lcm लिख लो, HCF भी लिख लो और इंटू में बराबर में कर दो 240 और सेकंड नंबर हमको निकालना था। बस कैलकुलेशन बची, जीरो चला गया, तीन तीन से अट्ठे चौबीस हो गया, आठ सत्ते छप्पन हो गया, सात तीन इक्कीस, यानी कि 210 आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब इतना लिखने में डिटेल हो रहा है, लेकिन आपको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे तो स्टेप्स कटिंग हो जाएगी। अगला सवाल, तेरह ए बी सी चार अलग अलग संख्याएं हैं और संख्याओं के प्रत्येक जोड़े तेरह ए, तेरह बी और तेरह सी का मासापा यानी कि HCF तेरह है, जहां ए बी सी प्रत्येक साठ से कम है और A is less than B is less than C, A plus C upon में बी का मान हमें निकालना है। हमारे पास तेरह ए, तेरह बी और तेरह सी, ठीक है, इनका जो हमको HCF दिया गया था वो तेरह दिया गया था, यानी कि ये जो नंबर है इनका तेरह HCF, इनका तेरह HCF, इनका तेरह HCF, कहीं ना कहीं तेरह तो आना ही था। ए में अगर तेरह लिखोगे तो उनतालीस लिख लो, यहाँ पर तेरह चौकू बावन लिख लो, यहाँ पर तेरह पंजे पैंसठ हो गया। अब एक चीज़ बताओ, लेकिन संख्याएं क्या थी, साठ से सब कम थी, यानी कि हम यहाँ पर तेरह ले लें, तेरह दूनी छब्बीस ले लें और तेरह तिया उनतालीस ले लें, तब तो बन सकता है ना। इसके अलावा तेरह दूनी छब्बीस हो गया, तेरह तिया उनतालीस हो गया, तेरह चौकू बावन हो गया। ये पॉसिबल हमारे पास नंबर आ गए सारे निकल के। अब हमें ऑप्शन से देखना पड़ेगा कौन सा मैच कर रहा है। अब यहाँ पर देखो कहीं ना कहीं ए प्लस सी आ रहा है, ये ऊपर कट रहा है, यानी कि ए प्लस सी का मान अगर मान लो ये रखा है ए प्लस सी, यानी कि छब्बीस और बावन, छः दो आठ हो गया, पाँच दो सात हो गया, बटे में उनतालीस हो गया, तेरह तिया उनतालीस हो गया, तेरह छः अठहत्तर, यानी कि यहाँ से दो आ गया। बाकी देखो ये वाला तो टर्म चला गया क्योंकि साठ से बड़े नंबर हो नहीं सकते। अब इससे एक बार हम चेक कर लेते हैं, यानी कि तेरह और उनतालीस, तो तेरह चौकू बावन हो गया, बटे में कर देंगे छब्बीस, तो छब्बीस दूनी बावन हो गया, इससे भी दो आ रहा है, यानी कि आंसर क्या हो गया, दो आ जाएगा। अगला सवाल, दो संख्याओं का lcm उनके HCF का बाईस गुना है। यदि एक संख्या इतनी है और lcm और HCF का योग इतना है तो दूसरी संख्या क्या है। अब देखो आपको ये पता है कि HCF दोनों जगह है, यानी कि HCF बाईस गुना हो गया, तो ये HCF हो गया, ये lcm हो गया, इनका सम करेंगे तेईस, तेईस बराबर में इस टाइप का अभी अभी जस्ट सवाल किए हैं, तो एक बराबर में करेंगे तेईस एकम तेईस, तेईस दूनी छियालीस हो गया, यानी कि बाईस गुणे में एक गुणे में बारह गुणे में बारह, डायरेक्ट लिखना है। वैसे देखो जैसे ही आपने देखा ये इतना गुना है तो तेईस बराबर में डायरेक्ट आपको टू सेवन सिक्स लिखना है, तेईस एकम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, बारह दो बार लिखा जाएगा और जो गुना बोल रहा था वो एक बार वैसे ही लिख दो बस। ये प्रैक्टिस से आपको स्टेप्स कटिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। अब यहाँ पर एक संख्या एक सौ बत्तीस है, दूसरी संख्या हमको निकालनी थी, तो ये हो जाएगा ग्यारह बार, ग्यारह दूनी बाईस हो गया, बारह दूनी चौबीस हमारा आंसर।
अगला सवाल, एक कमरे की छत को पक्का करने के लिए आवश्यक वर्गाकार टाइलों की न्यूनतम संख्या 12 मीटर पचानवे सेंटीमीटर लंबे और इतने चौड़ा है। अब एक चीज समझो सिंपल सा, जैसे मान लो ये आपका कमरा है कोई, ठीक है, ये 10 और 5, 10 बाई 5 का है, तो आपको टाइल लेके आना है, ऐसे लेके आओगे ना कि खराब ना हो बिल्कुल, आपका पैसा भी सेव बना रहे। यानी कि अगर हम क्या करें 10 और 5 का HCF ले लें तो क्या आएगा 5, 5 बाई 5 के दो टाइल ले आए तो इस तरीके से लगा दिए जाएंगे। एक टाइल ये हो गया, ये हो गया, कितने का, 5 बाई 5 का। यानी कि अगर हम देखें तो 5 गुणे में 10, ये तो हो गया इसका एरिया, और टाइल एक, एक टाइल का एरिया 5 का स्क्वायर हो गया, इनटू में क्या हो गया, एन टाइल चाहिए, तो 25 दूनी 50 कितने टाइल चाहिए थे, दो टाइल चाहिए, वो यहाँ पर निकल आए। वही चीज़ यहाँ पर मीटर को पहले सेंटीमीटर में चेंज कर लो तो 1200 सेंटीमीटर हो गया, पचानवे छोड़ेंगे तो बारह सौ पचानवे, इधर करेंगे तो ये तीन सौ पचासी सेंटीमीटर। फैक्टर कर लेते हैं भाई, HCF हमें निकालना पड़ेगा, तो 5 हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, पचम पच्चीस हो गया, पाँच नौ पैंतालीस, इधर करेंगे तो सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस और उनचास हो गया, इधर करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, इधर करेंगे सो सात गुणे में ग्यारह। यानी कि अगर हमने देखा इसमें कॉमन क्या आया है, हमें ये भी तो पकड़ना पड़ेगा इसमें, तो हमारे हिसाब से दोनों में ये कॉमन आ रहा है पैंतीस, क्या कॉमन आ रहा है पैंतीस, यानी कि HCF दोनों नंबर का क्या हो गया पैंतीस हो गया। अब सिंपल सा सवाल हो गया, देखो बारह सौ पचानवे गुणे में तीन सौ पचासी बराबर में पैंतीस का स्क्वायर, यानी कि पैंतीस गुणे में पैंतीस इंटू में क्या हो गया एन टाइल चाहिए। तो यहाँ से अगर हम काटेंगे तो ये कितनी बार चला जाएगा, ग्यारह बार चला जाएगा। इससे इसको काटेंगे तो सैंतीस बार, गुणा कर देंगे तो ये सात हो गया, सात तीन दस, यानी कि चार सौ सात कम से कम टाइल हमको चाहिए होंगे। ठीक है, अगला सवाल, 300 और 500 के बीच सदस्यों का योग ऐसा क्या है कि जब उन्हें 6, 12, 16 से विभाजित किया जाता है और कोई शेष नहीं रहता है। तो सबसे पहले 6, 12 और 16 का हम लेंगे क्या LCM, यानी कि 6, 12, 16 में क्या आ रहा है LCM 48। भाई हमने क्या ले लिया, LCM ले लिया 6, 12 और 16 का। ठीक है, अब नंबर जो है ना वो 300 से लेके 500 के बीच में है। अब एक चीज देखो, ये तो हमारा LCM आ गया। अब इसमें किसी नंबर का गुणा करो जो 300 से बड़ा आ जाए और 500 से छोटे, ये ऐसे हमें नंबर निकाल लें। अब 48 में किसी का भी मल्टीपल करोगे वो 6, 12, 16 से विभाजित होगा। ठीक है, तो सबसे पहले आठ चौक बत्तीस आता है, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस होता है, सात अट्ठे छप्पन होता है, सात से भी काम चलेगा, छः अट्ठे अड़तालीस, छः चौक चौबीस नहीं चलेगा, यानी कि सात से करते हैं तो सात अट्ठे छप्पन हो गया, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और पाँच तैंतीस, यानी कि तीन सौ छत्तीस आ गया। अब यहाँ पर 500 से छोटा चाहिए, यानी कि 480 आता है, 480 यानी कि ये हो गया हमारा लास्ट नंबर, क्योंकि इसके बाद करोगे 20 ऐड करके हमें 500 मिलेगा, लेकिन टोटल हमें 48 का डिफरेंस चाहिए। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर हमें इनका क्या निकालना है, सम निकालना है। तो देखो इनके डिफरेंस जितनी भी बीच में संख्याएं रही होंगी 48 48 का रहा होगा, यानी कि अगर इन सीरीज का, इस सीरीज का अगर एवरेज निकालना हो तो फर्स्ट नंबर प्लस का लास्ट नंबर बटे में दो, ये एवरेज हो गया। और हमें पता लग जाए टोटल नंबर कितने हैं तो सम आ जाएगा निकल के। तो देखो 480 माइनस का 336 डिफरेंस कितने का चल रहा है, 48 का, प्लस का वन हो गया। ये हमें पता लग जाएगा कि इस सीरीज में टोटल कितने नंबर हैं, यानी कि 10 से 6 गया तो 4 हो गया, और 7 से 3 गया तो 4 हो गया, और 4 से 3 गया तो 1 हो गया, बटे में 48 हो गया। तो ये तीन बार पूरा पूरा चला गया, प्लस का एक, यानी कि टोटल नंबर कितने रहे, चार रहे। तो गुणे में कर देंगे चार, तो दो दूनी तो चार हो गया, छः हो गया, आठ तीन ग्यारह, हासिल लगा एक हो गया, चार चार आठ हो गया, गुणे में दो कर देंगे, दो छक्के बारह, आंसर आ चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको अप्रोच करनी थी। अगला सवाल, यदि दो संख्याएं ए और बी का लघुत्तम समावर्त इतना है और उनका मासापा इतना है तो उनका माध्य अनुपात बताइए। सबसे पहले एलसीएम इंटू में HCF बराबर में फर्स्ट नंबर इंटू में सेकंड नंबर। तो यहाँ पर क्या दिया गया था, ए और बी का लघुत्तम समावर्त साठ दिया गया था, HCF हमको पंद्रह, और ये ए इंटू में बी हो गया। अब हमें इन्हीं दो नंबर का क्या चाहिए, इन्हीं दो नंबर का माध्य चाहिए। तो माध्य का मान क्या होता है, रूट ए बी होता है, यानी कि दोनों तरफ हमें क्या करना पड़ेगा, रूट लेना पड़ेगा, बस आंसर आ जाएगा। यानी कि पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि तीस आंसर। अगला सवाल, एक सौ आठ बहत्तर और फाइव ए का उच्चतम समावर्तक यानी कि HCF क्या है, ए है, पूछा गया तो इसका लघुत्तम समावर्तक क्या होगा। तो देखो एक सौ आठ बहत्तर और फाइव ए, ठीक है, ए दिया गया तो इनका क्या HCF. अब एक चीज बताओ, इन दोनों का HCF क्या होगा, छत्तीस होगा, दोनों में छत्तीस कॉमन है, तो इसके इससे भी अगर छत्तीस निकालना तो हमें पांच गुणे में छत्तीस करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर छत्तीस, ये देखो इसका भी छत्तीस निकल आया, तो टोटल ए बराबर छत्तीस रखने पर हमें क्या मिल गया, HCF छत्तीस मिल गया, बिल्कुल मिल गया। अब इन नंबरों का एलसीएम निकाल लेते हैं, सब में कॉमन क्या है छत्तीस, यहाँ बचा क्या है तीन, यहाँ पर दो, यहाँ पर एक, तीन दो में कुछ तो कॉमन है नहीं, यानी कि तीन दूनी छः आ गया, तो छतरंग छत्तीस यानी कि दो सौ सोलह हमारा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, अभी देखो हमें क्या भिन्न में HCF निकालना है, कभी भी HCF निकालना हो अगर भिन्न दी गई तो ऊपर वाले का HCF कर देते हैं, नीचे वाले का lcm कर देते हैं। तो ऊपर देखो सभी में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, दो आ रहा है, आंसर लगा दो, एक ही ऑप्शन में दो मिल रहा था। नीचे यहाँ पर देखेंगे इनका एलसीएम कुछ भी कॉमन है नहीं, यानी कि पाँच कॉमन है, तो पाँच गुणे में तीन गुणे में सत्रह है, तो सत्रह तीन इक्यावन, तीन और पाँच एकम पाँच हो गया, पचम पच्चीस हो गया, तो दो बटे में दो सौ पचपन आंसर। ये तो आसान था। अब इसको देखो भाई, पहले क्या करते हैं, इसमें से आठ कॉमन ले लेते हैं, एलसीएम निकालना ना, आठ एक्स हमने ले लिया कॉमन, तो इधर बच गया एक्स स्क्वायर प्लस का दस एक्स प्लस का पच्चीस अट्ठे दो सौ होता है, यानी कि पच्चीस बच गया यहाँ पर।
कहने का मतलब हो गया ये हो जाएगा पाँच का स्क्वायर, ये हो गया पाँच गुणे में दो गुणे में एक्स, यानी कि एट एक्स ब्रैकेट में एक्स प्लस पाँच का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो एक्स प्लस पाँच का होल स्क्वायर हो गया, हाईएस्ट कॉमन हमें फैक्टर भी चाहिए होते, तो देखो ये तो हटा दो, ठीक है, ये भी हटा दो, इन्हीं दोनों में से आंसर होगा। चाहते तो आप इसको लगा सकते हैं क्योंकि एक्स प्लस पाँच का स्क्वायर हमको चाहिए ही चाहिए था, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ से करते हैं फोर एक्स स्क्वायर ले लिया कॉमन, तो बचा क्या क्या हमारे पास है चार, यानी कि चला गया तो एक्स स्क्वायर प्लस का यहाँ से चार चला गया तो चार एक्स बचा, माइनस का पाँच पाँच बचा, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते थे, इसको लिख सकते थे फाइव एक्स माइनस का एक्स माइनस का पाँच और एक्स पावर टू लिख सकते थे। यहाँ से देखो एक्स कॉमन लिया तो एक्स प्लस का पाँच आ गया, इधर से माइनस कॉमन ले लिया तो एक्स प्लस का पाँच, ठीक है। एक्स प्लस पाँच हम दोनों से कॉमन ले लेंगे, बचेगा क्या एक्स माइनस का वन, इंटू में क्या था फोर एक्स स्क्वायर हो गया। तो देखो फोर एक्स स्क्वायर है ना, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, देखो मल्टीपल में आ गया एक्स स्क्वायर, एक्स प्लस पाँच का होल स्क्वायर आ जाएगा वो भी मिल गया ना, एक्स माइनस वन आ जाएगा वो भी मिल गया, ठीक है। अगर वैल्यू पुटिंग करके जैसे देखना चाहते हो तो आप एक चीज़ देखिए, x बराबर जीरो नहीं रख सकते क्योंकि सभी जीरो हो जाएंगे, वाई बरा सॉरी एक्स बराबर वन भी नहीं रख सकते क्योंकि यहाँ पर भी जीरो बना देगा, ये भी जीरो बना देगा, ये भी, ये भी, यानी कि पूरे पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। तो आप फिर आप निकालेंगे क्या, यहाँ पर देखो यही देखकर आपको वैल्यू पुट करनी है कि ऐसा ना हो कि ऑप्शन दो तीन सेम मिल जाए, फिर दिक्कत होगी, ठीक है। अगला सवाल, दो संख्याओं का योग 18 है, और हाँ इसमें ज़्यादा करने से फ़ायदा भी नहीं होगा। जैसे मान लो अब एक्स बराबर तीन रख रहे, दो रख रहे, तो यहाँ पर स्क्वायर क्यूब ये भी तो सब करने पड़ेंगे, तो इतना फ़ायदा नहीं है, आप बेसिक से ही कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कह रहा था दो संख्याओं का योग 18 है, उनका HCF और LCM क्रमशः इतना है, उनके व्युत्क्रमों का योग क्या होगा। अब देखो दो संख्याओं का यानी कि उनका जो HCF था वो हमको तीन मिल गया, यानी कि संख्याएं तीन है और तीन भी हो गई। योग लिखेंगे तो ए प्लस बी तीन कॉमन हो गया, तीन छक अठारह हो गया। व्युत्क्रमों का योग यानी कि इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो कुल मिलाकर हमें ए प्लस बी अपॉन में थ्री ए बी का मान निकालना है। बिल्कुल। अब यहाँ पर देखो एक चीज़ और देख लो कि आपको ये भी पता है कि दो नंबर का प्रोडक्ट उनके LCM और HCF के प्रोडक्ट के बराबर होता है, तो तीन गुणे में चौवन हो गया, यानी कि ए बी बराबर में नौ छक्का चौवन, छः तिया अठारह हो जाएगा, यानी कि ए बी अठारह आ गया निकल के, तो ए बी छः हो गया बटे में तीन गुणे में अठारह हो गया, यानी कि एक बटे में नौ आंसर। अगला सवाल, दो संख्याओं का गुणनफल इतना है, उनका HCF इतना है, तो ऐसे संभावित युग्मों की संख्या क्या है। सबसे पहली बात तो दो संख्याएं हैं ना, वो टेन ए और टेन बी होंगी। इनका प्रोडक्ट हमको दिया गया था पंद्रह सौ, क्योंकि HCF दे दिया था हमको दस, तो दस तो आना ही आना है दोनों के मल्टीपल में, तो इस हिसाब से लिख लिया, यानी कि ए बी बराबर क्या हो गया, पंद्रह हो गया। समझ में आ गई बात। अब यहाँ पर।
ए और बी ऐसे नंबर रहे होंगे जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक लिख सकते हैं, पंद्रह लिख सकते हैं, फिर दो तो आएगा नहीं, तीन लिख सकते हैं, पाँच लिख सकते हैं, फिर चार भी नहीं आएगा क्योंकि पंद्रह के मल्टीपल में चार नहीं आता, पाँच आ जाएगा लेकिन रिपीटेशन हो गई, ठीक है। तो हमको कितने मिल गए, केवल दो मिले, ठीक है। इसी तरीके से इसको चेक करना था। अगला सवाल, अब इसमें देखो इक्वेशन का हमें एलसीएम निकालना है, तो अब देखो पंद्रह के ऐसे फैक्टर करो, ऐसे फैक्टर करो जो, जो जोड़ने या घटाने पर आठ मिल जाए, तो पाँच तीन पंद्रह होता है, यानी कि माइनस का पाँच एक्स माइनस का तीन एक्स इसको लिख सकते थे, प्लस का पंद्रह हो गया और इधर एक्स स्क्वायर हो गया, यानी कि अगर हम एक्स कॉमन ले लें तो बचेगा क्या, एक्स माइनस का पाँच। इसमें से माइनस का तीन अगर हम कॉमन ले लें तो एक्स माइनस का पाँच इधर भी बचेगा, तो यहाँ से एक्स माइनस का तीन, एक्स माइनस पाँच हमने बाहर कॉमन ले लिया, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर फैक्टर कर लो, एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स, इतना करने ही से आपको वैसे आंसर मिल गया एक्स माइनस तीन एक्स माइनस पाँच, बस और किसी में तो है नहीं पाँच, बात खत्म हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर इसको क्या लिख सकते थे, माइनस का थ्री एक्स माइनस का टू एक्स प्लस में सिक्स हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स कॉमन एक्स माइनस का तीन हो गया, माइनस का दो कॉमन तो एक्स माइनस का तीन हो गया, यानी कि एक्स माइनस का तीन और एक्स माइनस का दो। तो ये देखो यहाँ पर एक्स माइनस तीन तो दोनों में है, तो एक बार लिखा जाएगा, बाकी एक एक करके ये लिख देंगे। अगला सवाल, यदि x और y का महत्तम समावर्त HCF इतना दिया गया था और कह रहा था इनका और इनका HCF से विभाज्य होगा। अब यहाँ पर समझो, देखो x अगर हम देखें तो ये नंबर x है, ये y है, कहीं ना कहीं इसमें पंद्रह रहा होगा, यानी कि अगर x बराबर हम मान लें तो पंद्रह ए कहीं ना कहीं, y बराबर में पंद्रह बी रहा होगा, इसी तरीके से रहा होगा। अब समझ गए होगे बात को। यहाँ पर देखो छत्तीस एक्स स्क्वायर माइनस का इक्यासी वाई स्क्वायर हो गया, यहाँ से अगर हम नौ कॉमन ले लें तो बचा क्या, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का नौ वाई स्क्वायर बचा। दूसरी कंडीशन में इक्यासी एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन वाई स्क्वायर हो गया, यहाँ से अगर हम नौ कॉमन ले लें तो नाइन एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर हो गया। अभी अगर हम देखते तो इनका HCF क्या आ रहा था, केवल नाइन आ रहा था। अब एक चीज बताओ, अगर हम x और y की जगह इनके मान रख दें, क्या क्या थे, पंद्रह और पंद्रह बी, यानी कि यहाँ पर भी पंद्रह ए का होल स्क्वायर होगा, यहाँ पर पंद्रह बी का होल स्क्वायर होगा, तो इन दोनों में कॉमन कहीं ना कहीं पंद्रह और निकल के आ जाएगा, यानी कि यहाँ से पंद्रह गुणे में नौ हो जाएगा टोटल। इसी तरीके से अगर यहाँ से करेंगे तो पंद्रह ए का होल स्क्वायर हो गया, पंद्रह बी का होल स्क्वायर होगा कहीं ना कहीं, इसमें से पंद्रह निकल आएगा, यानी कि नौ गुणे में पंद्रह। तो एक्चुअल में HCF हमारा पंद्रह गुणे में नौ, यानी कि पंद्रह ने में एक सौ पैंतीस ये रहा होगा समथिंग लास्ट में कुछ भी अगर कॉमन आता तब ठीक है, नहीं आता अलग चीज है। तो हमें यही ऑप्शन में मिल गया कि भाई 135 दिया तो 135 से तो कटना ही कटना है, आगे अगर कुछ कॉमन आता तब हम HCF लिखते, नहीं आता तो अलग चीज होती। समझ में आ गई बात? तो 135 से ये विभाज्य होगा। अगला सवाल, यदि x और टू टू वन का HCF इतने के रूप में व्यक्त किया जा सकता है तो निम्नलिखित में से कौन सा x का मान हो सकता है?
तो देखो x और टू टू ये वन हो गया, इसका फैक्टर करेंगे तो तेरह, तेरह एकम तेरह हो गया, तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी कि जो पॉसिबल हमारे HCF हो सकता है वो क्या क्या हो सकता है, वो तेरह हो सकता है, सत्रह हो सकता है, एक हो सकता है, टू टू वन हो सकता है, ठीक है। अब जिस हिसाब से ऑप्शन दिए गए हैं उस हिसाब से चलना है भाई, टू टू वन तो होगा नहीं किसी भी तरीके से, क्योंकि एक्स का मान इतना छोटा टू टू वन उसमें आ नहीं सकता, ठीक है। एक की पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब यहाँ पर तेरह की पॉसिबिलिटी ऑप्शन में देखो कहीं तेरह का मल्टीपल है नहीं है तो ये भी हटा दो, यानी कि हमारे पास दो हैं पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो सबसे पहले थ्री एक्स माइनस का वन एट सेवन बराबर में हम रखते हैं सत्रह, यानी कि थ्री एक्स बराबर में फोर हो गया, जीरो हो गया, टू हो गया, यानी कि एक्स बराबर तीन छक अट्ठारह हो गया, तीन अट्ठे चौबीस, एक्स का मान सिक्सटी एट आ गया, ठीक है। अच्छा सवाल है। अगला सवाल, यदि दो संख्याओं का एलसीएम और HCF क्रमशः इतना है तो इन संख्याओं का मध्यानुपाती क्या होगा। इस टाइप का सवाल अभी जस्ट कर चुके हैं। बारह गुणे में दो हो जाएगा, यानी कि बारह दूनी चौबीस, चौबीस का आ जाएगा, क्या बाहर ले लेते, चार छंग चौबीस, चार बाहर ले लेते, यानी कि दो हो जाएगा, रूट में बचा क्या छः, बस, ठीक है। तो क्योंकि ये तो आपको फार्मूला पता ना, एलसीएम इंटू में HCF बराबर में दोनों के प्रोडक्ट, तो ये बारह गुणे में दो हो गया और ये ए भी हो गया, यानी कि चौबीस आ गया और ए भी का हमें रूट लेना था, माध्य का मतलब यही होता है, ठीक है। चलिए फिर ये HCF के हमारे थर्टी सिक्स क्वेश्चन थे, काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन थे, इनको बार बार रिवीजन कीजिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।